Hi everyone, this is Robin Sharma और आप सभी को welcome करता हूं मैं SSC CGL 2022 prelims paper solution की हमारी सीरीज़ के अंदर। पहले हमने gs की हमारी सीरीज़ को स्टार्ट किया है, उसके बाद बाकी के सब्जेक्ट भी मैं, मैं आपको आपके इस यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर पूरे कराऊंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, जहां पर मैंने एक आपको कंबाइंड Playlist दिया हुआ है, जिसमें कि आज के शिफ्ट से पहले की जो पांच वीडियोज़ हैं gs के क्वेश्चंस के डिस्कशन की, वो भी मैंने आपको प्रोवाइड करी हुई हैं। तो चलिए अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। आप इंस्टाग्राम के इस यूज़र नेम पर जाकर भी मुझे मैसेज ड्रॉप करके अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं। ये मेरे Telegram का यूज़र नेम है। इन दोनों ही चीज़ों के भी डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। पहला सवाल आपके सामने है, विवांती देवी किस भारतीय नृत्य शैली की प्रतिपादक हैं? यानी कि हमें नाम दिया गया है एक आपका Vibhavati Devi is an exponent of which Indian dance form. SSC का कोई भी एग्जाम हो, सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, सीपीओ, एमटीएस, स्टैन हो, कोई भी एग्जाम, आपने वहां पर आर्ट एंड कल्चर के सेक्शन से ये वाली चीज़ बहुत बार देखी होगी कि आपके मार्केट से किसी डांसर के बारे में आपसे पूछ लिया जाता है कि बताइए कौन से आपके एक डांस फॉर्म से संबंधित है। तो यहाँ पर पहली चीज़ जो नाम है वो आपको क्या दिया गया है, विमानवती देवी। एक्चुअली में ये जिनकी बेटी हैं वो दोनों के दोनों अपने आप में एक बहुत बड़ा नाम रहे हैं हमारे भारत के क्लासिकल डांस फॉर्म के एरिया के अंदर। तो मणिपुरी डांसर्स, जिसमें कि आपको एक नाम नजर आएगा इनके पिताजी का, उनका नाम क्या है, गुरु बिपिन सिंह। गुरु बिपिन सिंह की बेटी हैं और इनकी माताजी का नाम क्या है, इनकी माताजी का नाम है गुरु गुरु कलावती देवी। तो देखो ये इनके माता पिताजी के नाम है, वो भी आपका मणिपुरी डांस फॉर्म से संबंधित रहे हैं। और यहाँ पर इनकी बेटी जिनका नाम आपको हमने यहाँ पर डिस्कस किया, विमानवती देवी, ये आपको इसी मणिपुरी डांस की एक एक्सपोनेंट के रूप में यानी कि प्रतिपादक के रूप में नजर आती हैं। चर्चाओं में डिस्कशन रहते हैं, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना था। मणिपुरी नृत्यालय से संबंधित आपको ये डांस फॉर्म को परफॉर्म करती हुई नजर आती हैं। उसके बाद एक आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है चौक, ये क्या है? तो देखो जो हमारे पूर्वी भारतीय लोगों नजर आते हैं वहां पर आपको ये डांस आपको परफॉर्म करते हुए लोग नजर आते हैं। रीजन रीजनल जो आपको फोकलोर होता है अलग अलग एरियाज के अंदर वहां पर लोग इसको परफॉर्म करते हैं। मुख्य जो एरिया आपको इस डांस को यूज करते हुए नजर आएंगे वो आपको झारखंड के अंदर मेनली नजर आएंगे, आपको वेस्ट बंगाल के अंदर नजर आएंगे, आपको उड़ीसा जैसे राज्यों के अंदर आपका ये डांस परफॉर्म करते हुए लोग नजर आएंगे। उसके बाद देखो आपको दिया गया है कथकली। आप सभी को पता है कि कौन से राज्य से संबंधित ये आपका डांस फॉर्म है। तो हमारे देश का दक्षिणी भारत का एक इम्पॉर्टेंट राज्य जिसको हम केरला के नाम से जानते हैं, वहाँ पर ये आपका यूज़ होता है। क्लासिकल इंडियन डांस के फॉर्म में आपका कथकली का यूज़ होता है। इस डांस फॉर्म के अंदर लोगों को परफॉर्म करते हुए आप स्टोरी टेलिंग की जो आर्ट होती है, यानी कि कथा सुनाते हैं ये अपने इस डांस फॉर्म के ज़रिए, इसका इस्तेमाल होता है। उड़ीसी के नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि टेम्पल्स जो मंदिर आपको नज़र आते हैं उड़ीसा के, वहाँ पर इसको आप लोगों के द्वारा परफॉर्म करते हुए देखते हैं। एक एंशिएंट डांस फॉर्म है, उड़ीसी नाम है, ये हमने यहाँ पर जान लिया। चलो इतनी सारी चीज़ें हमने यहाँ पर जान ली, हमें कुछ और चीज़ें भी जाननी चाहिए। जैसे कि मैं आपसे भरतनाट्यम की बात करूँगा, भरतनाट्यम को लेकर आपसे पूछा जाएगा कौन से राज्य से संबंधित है, तो आपको वहाँ पर तमिलनाडु याद रखना है। और अगर आपसे पूछा जाएगा कि भाई इसके कुछ इंपॉर्टेंट बड़े नाम बता दीजिए, तो एक एक नाम आप याद रख सकते हैं। जैसे कि आपने ई कृष्ण अय्यर के बारे में सुना होगा, ठीक है, ई कृष्ण अय्यर का मैं यहाँ पर नाम लिख देता हूँ, इनका नाम कई बार पूछा जा चुका है। भरतनाट्यम हमने हम यहाँ पर जान लिया। इसके बाद कुचिपुड़ी के बारे में देखो हम डिस्कस कर चुके हैं। कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश राज्य से संबंधित है और इसमें आपको रागिनी देवी एक बड़ा नाम है, ठीक है, रागिनी देवी जिनका बड़ा नाम आप इसके अंदर यूज़ करते हैं। इसके अलावा आपसे मैं किसकी बात करूं, कथकली की मैं बात ऑलरेडी कर चुका हूं, केरला से आपका संबंधित है और इसमें एक बड़ा नाम है आपका वी एन मेनन, ठीक है, ये नाम आपको ज़रूर याद रखना है। इसके बाद उड़ीसी का जिक्र हमने कर लिया, टेम्पल्स ऑफ उड़ीसा के अंदर ये आपका जनरली यूज़ होता है। इसके एक बड़े एक्सपोनेंट के रूप में अगर आपको याद रखना है तो इसमें आपको नाम याद रखना है इंद्रानी रहमान, ठीक है, तो ये नाम आपको ज़रूर याद रखना है। इसके अलावा मणिपुरी में मणिपुर से संबंधित है, कथक आपका उत्तर प्रदेश से संबंधित है, मोहिनीअट्टम आपका केरला से संबंधित है। ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि भारत की एक एकता और अखंडता को बनाए रखने और उसकी रक्षा करना प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। देखो हम यहाँ पर ड्यूटी की बात कर रहे हैं, तो आपसे स्टेटमेंट में दिया गया है कि it is the duty of every citizen to uphold and protect the what unity and integrity of India, यानी कि इस ब्लैंक के अंदर आपको कौन सा शब्द नजर आएगा। ड्यूटी की मैंने बात करी, आप सभी को पता है कि हमारे संविधान के अंदर आपको 11 मुख्य फंडामेंटल ड्यूटीज़ का मेंशन देखने के लिए मिलता है, जो कि कौन से आर्टिकल के अंदर आती हैं, आर्टिकल नंबर 51 ए के अंदर। ये पहली चीज़ आपको क्लियर है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ का जब जिक्र होता है तो एक सवाल आपसे बनता है कि ये कौन सी कमेटी के रिकमेंडेशन के बेसिस पर हमारे संविधान के अंदर ऐड करी गई। तो ये भी बार बार मैंने आपको आपकी प्रैक्टिस क्लासेस के अंदर बताया है, स्वर्ण सिंह कमेटी, इनकी रिकमेंडेशन के आधार पर भारत संविधान के पार्ट, कौन सा पार्ट है ये, ये है आपका पार्ट फोर ए। आर्टिकल भी हमने जान लिया, हमने इसका भाग भी जान लिया। ये हमारे संविधान के अंदर ऐड करी गई। एक सवाल पूछा जाता है कि कब ऐड करी गई, तो सभी को पता है फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो कि आता है आपका 1976 में, इसके साथ में ये हमारे संविधान के अंदर ऐड करी गई। शुरुआती दौर में 10 फंडामेंटल ड्यूटीज थी और अब आपकी हो चुकी हैं 11, क्योंकि एक आपकी ऐड करी गई थी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002 के अंदर। ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
अब आपकी जितनी भी प्राइमरी फंडामेंटल ड्यूटीज नजर आती हैं उसमें आपको नजर आता है एक फंडामेंटल ड्यूटी जहां पर आपको स्टेटमेंट देखने के लिए मिलता है कि it is the duty of every citizen to uphold, protect the what, the sovereignty, unity and integrity of India. याद रखोगे तो ये आपका अच्छा सवाल था। सॉवरेनिटी शब्द आपका यहाँ पर यूज होता, विकल्प नंबर सी आपका करेक्ट हो जाता, कोई परेशानी इसमें होनी नहीं चाहिए थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आसान थे ये सब चीज़ें। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गल, गलत है। वाइस प्रेसिडेंट के संबंध में दिए गए चार विकल्प में से कौन सा स्टेटमेंट आपको इनकरेक्ट नजर आ रहा है, ये आपको बताना है। एक एक करके हर स्टेटमेंट की तरफ हम चलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा डिटेलिंग होगी उसको हम डिस्कस कर लेंगे। पहला स्टेटमेंट आपको दिया गया है कि मेंबर ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर्स, यानी कि जो विधानसभाएं के सदस्य होते हैं, they do not take part in his election. बिल्कुल ठीक है। जब हम वाइस प्रेसिडेंट की बात करते हैं ना, तो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन के अंदर आपको legislative assembly, sorry state legislatures यानी कि राज्य की विधानसभाओं के सदस्यों का इन्वॉल्वमेंट नजर नहीं आता है। बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट है ये। उसके बाद सेकंड स्टेटमेंट दिया गया है कि ये आपको राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन के पद पर एक्ट करते हुए नजर आते हैं। बिल्कुल ठीक है। जो राज्यसभा की पदभारता या फिर आपके वहां पर you know एक तरीके से सदन की कार्यवाही को संचालक के रूप में या फिर एक्स ऑफिशियो चेयरमैन के रूप में आपको वाइस प्रेसिडेंट ही नजर आते हैं। बिल्कुल ठीक था। अगला स्टेटमेंट है vice president is elected for the five years. बिल्कुल ठीक है। तो आपको फोर्थ ऑप्शन देखने की भी जरूरत नहीं थी क्योंकि आपने शुरुआत के तीनों स्टेटमेंट को करेक्ट बता दिया है, लेकिन फिर भी हम पढ़ेंगे जरूर। डी ऑप्शन देखिए, he can be removed from his office by the president approved through a resolution, जिसे आपका पास कराया जाना जरूरी होता है। तो यहाँ पर आपको अगर मैं कहूँ कि क्या देश के उपराष्ट्रपति को उनके ऑफिस से रिमूव करने का अधिकार राष्ट्रपति का होता है, इसमें प्रेसिडेंट का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। एक सिंपल सा आपका रेजोल्यूशन निकाला जाता है दोनों ही हाउसेस के अंदर, आपका राज्यसभा और लोकसभा के अंदर। लोकसभा के अंदर आपकी सिंपल मेजॉरिटी की बात होती है और अगर आपसे बात करी जाए राज्यसभा की तो राज्यसभा के अंदर आपका एक बेसिक मेजॉरिटी को यहाँ पर you know इनसे आधार लेकर, यानी कि इनकी यहाँ पर एक स्पेशल मेजॉरिटी का एक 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 you know noted लेकर इनको यहाँ पर रिमूव करने की बातें करी जाती हैं। तो फोर्थ स्टेटमेंट आपका देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाता। बाकी ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, पाँच साल का इनका टर्म होता है और रिज़ाइन कर सकते हैं, और रिज़ाइन करते टाइम पर जो एड्रेसिंग होती है, ठीक है, एड्रेस किसको करता है, प्रेसिडेंट को करता है अगर इनको रेजिग्नेशन देना होता है। ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगर मैं वाइस प्रेसिडेंट की बात कर ही रहा हूँ तो आर्टिकल आपको कौन कौन से याद रखने चाहिए। आर्टिकल 63 याद रखना चाहिए, ये क्या कहता है? ये हमारे देश के अंदर वाइस प्रेसिडेंट के पद की बात करते हैं कि there shall be a vice president of India. Article 64 की बात करें तो 64 आर्टिकल आपसे क्या कहता है कि ये आपका काउंसिल ऑफ स्टेट्स यानी कि राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होंगे। उसके बाद आर्टिकल 65 क्या कहता है आपसे? आर्टिकल 65 कहता है कि जो वाइस प्रेसिडेंट है वो एज अ प्रेसिडेंट एक्ट करेंगे अगर प्रेसिडेंट का ऑफिस रिक्त होता है। ये आपका 65 आर्टिकल के अंदर बात करता है कि वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के पद पर काम करेंगे अगर उनको रिक्त मिलता है प्रेसिडेंट का पद। आर्टिकल नंबर 66 क्या कहता है आपसे? आर्टिकल नंबर 66 वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शंस की बात करता है। और आर्टिकल नंबर 93 की बात करूं, आर्टिकल नंबर 93 क्या कहता है कि Lok Sabha speaker and deputy speaker of the house होंगे। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं 93 की तो ये भी कहता है कि लोकसभा का स्पीकर होगा एक और एक राज्यसभा का स्पीकर होगा। राज्यसभा का स्पीकर यानी कि डेप्यूटी स्पीकर की अगर मैं बात करूं लोकसभा के, उन दोनों की बात करता है आर्टिकल नंबर 93। आर्टिकल नंबर 93 के अंदर और कोई नहीं आएगा। आर्टिकल नंबर 93 के अंदर लोकसभा के स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर की बात होगी सिर्फ, समझे? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य किस प्रकार के संगीत के साथ किया जाता है? मैं कुचिपुड़ी क्लासिकल डांस की बात कर रहा हूं, is accompanied with which type of music, किस प्रकार के संगीत के साथ इसको करा जाता है? देखो, एक म्यूजिकल स्टाइल फॉर्म होती है जो कि हमारे दक्षिण भारत से संबंधित होती है। दक्षिण भारत या फिर हमारा साउदर्न इंडिया। और जैसे ही मैंने साउदर्न इंडिया यूज़ किया है तो यहाँ पर आपको एक म्यूजिकल फॉर्म नज़र आएगा जिसको हम कहेंगे आपका कार्नेटिक म्यूजिक। समझ गए? तो अगर आपसे एक म्यूजिकल स्टाइल जिसका नाम मैंने कार्नेटिक म्यूजिक लिया तो इसको आप किससे लिंक करेंगे? आपके दक्षिणी भारत यानी कि साउदर्न इंडिया से संबंधित करेंगे इसको। ठीक है, तो हमारे जो एंशिएंट हिंदू टेक्सचर्स और ट्रेडिशंस हुआ करते थे उसके अंदर इनका एक आपको सब जेनर देखने के लिए मिलता है जिसमें हम कार्नेटिक म्यूजिक के इन्वॉल्वमेंट को करते हैं जो कि आपका कुचिपुड़ी क्लासिकल डांस को अकम्पेन करता है। ये आपको याद रखनी है। इसके बाद देखो एक विकल्प आपको दिया गया है कजरी। कजरी क्या है? ये भी आपका एक फोक डांस है। इस फोक डांस का अगर मैं संबंध आपसे देखूं तो ये आपको हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के रेनी वेदर के अंदर परफॉर्म्ड एक रूप नजर आता है, नाम है इसका कजरी। ठीक है, एक डांस जेनर के रूप में नजर आता है। एक आपको नजर आ रहा है चैती। ये क्या है? ये भी आपको एक सेमी क्लासिकल मेलोडीज या फिर इंडियन बर्ड मेलोडीज के रूप में नजर आता है। और you know Chait month आपने सुना होगा ना, एक हमारा चैत मंथ नजर आता है। तो चैत मंथ हमारे भारतीय कैलेंडर के अंदर इसको परफॉर्म करते हुए लोग नजर आते हैं और नाम इसका कहलाता है चैती। हिंदुस्तानी म्यूजिक क्या है? क्लासिकल म्यूजिक है जो हमारे देश के नॉर्थन भाग हैं यानी कि उत्तरी भागों के अंदर, भारतीय सब कॉन्टिनेंट के अंदर इसको आपका यूज़ होता है और इसको आप हिंदुस्तानी भी कहते हैं, हिंदुस्तानी म्यूजिक बोलते हैं। तो ये कुछ चीज़ें थी जो कि आपको याद रखनी है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखो आपसे क्या पूछ रहे हैं कि किस भारतीय बजट ने बजटीय आवंटन की लैंगिक संवेदनशीलता पर प्रकाश डालते हुए एक वक्तव्य प्रस्तुत किया। Which Indian budget introduced a statement highlighting the gender sensitivities of budgetary allocations? अब देखो ये पूछा आपसे 2022 के अंदर गया है, लेकिन इसके अंदर आपको कि क्यों पूछा गया? तो हुआ क्या, जो आपका फिस्कल ईयर 2021-22 था, इस 2021-22 के फिस्कल ईयर के अंदर फिस्कल ईयर 2020-21 की तुलना में जो ये आपका एक you know gender responsive budgeting होती थी उसको रिड्यूस कर दिया गया। रिड्यूस कितने से कर दिया गया? 26% से। अभी क्या है भाई ये जेंडर रिस्पॉन्सिव बजटिंग? तो एक्चुअली में इस जेंडर बजटरी या फिर ये जो you know responsive budgeting है, इसकी शुरुआत यूनियन बजट 2005 में करी गई थी। वहां पर हुआ क्या था कि जो यूनियन बजट आपका पेश होगा उसके साथ में आपको ये वाला एक पार्ट भी ऐड करा जाएगा, ताकि अगर वुमेन्स के वेलफेयर की बात करें तो उनको एक पर्टिकुलर एलोकेशन फंडिंग दी जा सके, उनके ऊपर एक पर्टिकुलर रूप से काम करा जा सके। तो वहां से शुरुआत हुई थी। तो करंट अफेयर में जब इस प्रकार से आपको इस वाले बजट के अंदर इसके अंदर कुछ रिडक्शन देखने के लिए मिला, तो एसएससी ने पूछा कि भाई एक काम करते हैं, बच्चों से ये पूछ लेते हैं कि ये जो जेंडर बजट कंकरेंटली आपका पहली बार प्रोड्यूस हुआ भारत के यूनियन बजट के अंदर, वो कौन से वाले के अंदर हुआ? तो इसमें आपको 2005 और 6 वाला आपको याद रखना था, ठीक है। अब यार देखो हम यहाँ पर यूनियन बजट की बात कर ही रहे हैं, तो लगे हाथ हम क्या बात कर लेते हैं, आपसे बात कर लेते हैं कि ये क्या होता है। ये सालाना यानी कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के रूप में जानने के लिए मिलता है और भारत के संविधान के कौन से आर्टिकल के अंदर आता है? आर्टिकल नंबर 112 के अंदर आता है, ठीक है। तो ये आपको कुछ कुछ बातें यहाँ पर जाननी थी। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार कब को या उसके बाद निर्मित, आयातित या पैक किए गए तंबाकू उत्पादों पर तंबाकू दर्दनाक मौत का कारण बनता है के रूप में लिखी गई चेतावनी के साथ एक नई प्रदर्शन छवि मुद्रित की जाएगी। देखो करंट अफेयर का सवाल है, आपको एक पर्टिकुलर ऐसे जो डायरेक्शंस होते हैं, जैसे कि अलग-अलग हेल्थ मिनिस्ट्री मतलब मिनिस्ट्री, जैसे कि यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने ये आपका एक नया यहाँ पर डिसीजन लिया कि आपको ये सब चीज़ें वार्निंग वगैरह यहाँ पर मेंशन करनी पड़ेंगी, तो उन्होंने एक डेट निर्धारित करके इस डायरेक्शन को इम्प्लीमेंट करने की यहाँ पर डायरेक्शन दी थी। वही सवाल आपसे पूछ लिया, 1 दिसंबर 2022 से ये डायरेक्शन इम्प्लीमेंट करने की डायरेक्शन यूनियन मिनिस्ट्री की तरफ से दी गई थी, इसलिए ये सवाल देखो आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब मैं आपसे यही कहूँगा, जैसे कि मैं आपको आपके करंट अफेयर 2023 का पूरा का पूरा कलेक्शन आपके इस यूट्यूब के चैनल पर दे रहा हूँ, तो वहाँ पर सरकार की कोई योजना हो, सरकार ने कोई अनाउंसमेंट की हो, सरकार किसी पॉलिसी को लेकर आई हो, सरकार कोई स्कीम को लेकर आ रही है, वहाँ पर मैं डिस्कशन करता रहता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि पिछले सालों के इन करंट अफेयर के सवालों को देखकर आप इनको रटने लग जाओगे, इनको रटने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन इससे हमें आइडिया निकालना होता है।
कि ऐसी चीज़ अगर आज के सिनेरियो में हमसे पूछी जाए तो वो कौन सी चीज़ होगी जो कि हमें याद रखनी होगी, वो मैं आपको कराई रहा हूँ। आगे आइए भाई। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, Ishwar Chandra Vidyasagar setup school for girls at which place. बहुत बड़ा नाम ईश्वर चंद्र विद्यासागर। एक देखो बहुत बड़े आप इनको बंगाली सोशल रिफॉर्मर या फिर महिलाओं के संबंध में अलग-अलग प्रकार से एक्टिविज्म को लेकर इनका इन्वॉल्वमेंट हमेशा से रहा। इनका बहुत बड़ा योगदान रहा गर्ल एजुकेशन के ऊपर अपनी बातें उठाने को लेकर कि भाई जो you know जो रियल कॉज है, अगर हम बात करें किसी भी गर्ल चाइल्ड के you know एक, एक, एक डेवलपमेंट को लेकर आप बात करें तो कहीं ना कहीं उसमें इन्होंने कहा कि भाई देखो आप लैक ऑफ एजुकेशन को मुख्य तथ्य मानिए यहाँ पर। इसके अंदर ही हमेशा इन्वॉल्व रहे और इनके इसी एक्टिव मोबिलाइजेशन जहाँ पर ये सपोर्ट लेने की कोशिश करते थे, इन्होंने मल्टीपल जगहों पर अपना इन्वॉल्वमेंट रखा। इसके अलावा इनका एक इन्वॉल्वमेंट आप देखोगे कि इन्होंने विडोज़, विडोज़ री मैरिज एक्ट के अंदर अपना बहुत बड़ा योगदान दिया। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ विडोज़ री मैरिज एक्ट, इसको आपका कब पास कराया गया था? 1856 के अंदर, ठीक है। ये यहाँ पर विडोज़ की जो री मैरिज हुआ करती थी उसको लीगलाइज कराने के लिए इन्होंने यहाँ पर बहुत बड़ा अपना योगदान दिया। फिलहाल ये जो मैंने आपका लड़कियों के लिए, गर्ल्स के लिए स्कूल के सेटअप की बात करी थी, <clears throat> ये इन्होंने कहाँ पर सेटअप किया था? कलकत्ता के अंदर किया था। ये एक चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी थी, ठीक है। तो बड़ा नाम है और काफ़ी जगह पर, हर जगह पर इन्होंने अपना योगदान दिया, ठीक है। आगे बढ़ता है। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि 1919 के प्रस्तावित रॉलेट एक्ट ने किसके लिए, मतलब कितने मंथ के लिए राजनीतिक कैदियों को बिना मुकदमे के हिरासत में रखने की अनुमति दी थी। रॉलेट एक्ट 1919 ने अलाउ किया detention of political prisoners without the trial of how many months. देखो ये सभी को पता है, ब्रिटिश इंडिया के टाइम पे एक लॉ था जिसको हम इस रॉलेट एक्ट के रूप में जानते हैं। टाइम की बात करूं, मार्च 18 1919, जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है थी दिल्ली के अंदर, वो एक आपका स्टैट्यूट यहाँ पर पास करती है। डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट 1915 के अंदर जो आपका आया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान, वहाँ पर कई सारे जो इमरजेंसी प्रोविजंस थे जिसमें कि आपका प्रिवेंटिव इनडेफिनिट डिटेंशन हो, इम्प्रिजनमेंट विदाउट ट्रायल हो, जुडिशियल रिव्यू हो, उनको इनडेफिनेटली यहाँ पर एक्सटेंड करने की बात शुरू हुई थी। जब मैं रॉलेट एक्ट की कमीशंस की रिकमेंडेशन की बात करता हूँ तो ये यहाँ पर आते हैं, इनको अडॉप्ट करा जाता है।
यहाँ पर मिस्टर सर सिडनी रोलेट हैं जो कि कमेटी के चेयरमैन थे, वो यहाँ पर कहते हैं कि भाई चलो ठीक है, आप इसको ऑथोराइज कर दीजिए। कोई भी व्यक्ति अगर आपको लगता है कि वो सस्पेक्टेड है किसी भी टेररिज्म एक्टिविटी के अंदर, आप उनको दो साल के लिए without any you know political trial या फिर इस प्रकार की किसी भी एक्टिविटी के बिना आप उनको डिटेन कर सकते हो यहाँ पर। तो ये आपका दो साल यहाँ पर करेक्ट उत्तर बनता। और ये एक मेन मुद्दा था कि हमारे देश के अंदर जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ थी वो बहुत बड़े स्तर पर देखने के लिए मिलती हैं। इसी पूरे के पूरे एक्ट का जो संबंध है वो होता है आपके जलियांवाला मैसेकर से। क्या होता है तो देखो, जो राइट थे या फिर रैलीज थे इस रॉलेट एक्ट के दौरान, यानी कि इस रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में लोग परेशान थे। लोगों के अंदर एक ये वो वाली चीज़ थी कि यार ये तो लोग मतलब किसी भी आधार पर किसी भी व्यक्ति को डिटेन कर लेंगे और दो साल तक तो हमारे ऊपर कोई ट्रायल भी नहीं चलेगा। तो यहाँ पर इस चीज़ के अगेंस्ट में कुछ लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए। आप सभी को पता है एक जनरल डायर करके व्यक्ति था, गार्डन को बंद कर दिया गया, ट्रूप्स पहुँचते हैं और वहाँ पर अपने वो ऑर्डर दे देता है अपने सोल्जर्स को कि आप वहाँ पर फ्रीली अपने फायर चलाइए। बहुत बड़े नंबर में लोगों की डेथ होती है, सभी को पता है। इस सवाल का जो आधार था वो मैंने बताने की कोशिश करी, याद रखिएगा। Which of the following is correctly match, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? आपको यहाँ पर काल बैसाखी, शरद ऋतु की हवाएं, ट्रेड विंड्स शीतकालीन बर्फीला तूफान, लू हॉट विंड, लू सर्दियों की तूफानी हवाएं। यार आप मुझे बताओ, ये जो नीचे के आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, क्या आपको ये नहीं पता कि इन दोनों में से ही कोई से में आपको आंसर ढूंढना होगा? दो आपको एक दूसरे के विपरीत ऑप्शन दे दिए हैं, सभी को पता है यार करेक्टली मैच में ही हॉट विंड नहीं होती है आपकी लू, इससे ही आपका आंसर निकाल लेते हैं। तो क्या होती है लू? एक स्ट्रॉन्ग डस्टी गस्टी हॉट और ड्राई समर विंड होती है जो कि इंडो गैंगटिक प्लेन के अंदर आपको वेस्टर्न साइड से ब्लो होती हुई नजर आती हैं। नॉर्थ इंडिया और पाकिस्तान के रीजन में इनका काफ़ी इन्वॉल्वमेंट रहता है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। काल बैसाखी में यहाँ पर आपसे बात कर रहा हूँ, ये आपको देखो लोकल रेनफॉल के रूप में नजर आता है। थंडरस्टॉर्म्स यहाँ पर आपको आसाम, वेस्ट बंगाल, भारत के और you know Bangladesh के रीजन में आपको नजर आता है। तो ये आपका समर सीजन में होता है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये आपको समर सीजन के अंदर नजर आती है। ट्रेड विंड्स की बात करूँ तो ये आपकी देखो वो हवाएं होती हैं जो कि आपकी वेस्टवर्ड साइड में इक्वेटर की तरफ, सब ट्रॉपिकल रीजन की तरफ आपको बहती हुई नजर आती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वेंटो स्नो स्टॉर्म्स नज़र नहीं आएंगे, यहाँ पर आपको ट्रॉपिकल हाई प्रेशर जोन के अंदर बहने वाली हवाएं नजर आएंगी। ये छोटी सी बातें याद रखनी थी। लू हॉट विंड आपका करेक्ट यहाँ पर आंसर हो जाता।
अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, योजना बहिनी का उद्देश्य माध्यमिक और वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय जाने वाली लड़कियों को मुफ्त और सुरक्षित सैनिटरी पैड का तक 100% पहुंच प्रदान करना है। यह योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू करी गई? करंट अफेयर का सवाल है। नाम था इस स्कीम का बहिनी, एम क्या था वो हमने जिक्र कर लिया। सिक्किम राज्य के द्वारा ये आपकी जो योजना थी वो लॉन्च करी गई थी। अभी जो स्टूडेंट 2023 की तैयारी कर रहे हैं, मेरे इसी वाईटी के ऊपर मैंने राज्य और केंद्र के द्वारा कोई भी इंपॉर्टेंट स्कीम, योजना जो भी आपकी आती है उन सभी का मैं डिस्कशन कर रहा हूँ प्रॉपर Playlist के अंदर, तो आप उसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा, उसमें आपको इसका ज़रूर हेल्प मिलेगा। सिक्किम की बात कर रहा हूँ तो आप सभी को पता है कि हमारे पूर्वोत्तर यानी कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में से आपको नजर आता है। किस किस को बॉर्डर करता है ये? ये भूटान को बॉर्डर करता है, तिब्बत को बॉर्डर करता है और आपके नेपाल को बॉर्डर करता है। इसके अलावा अगर मैं आपसे पूछूं कि इसकी कैपिटल क्या है तो कैपिटल रहेगी इसकी गैंगटॉक। और अगर मैं आपसे पूछूं कि इसके गवर्नर कौन है तो ये हैं गंगा प्रसाद, ठीक है। और सीएम की बात करूं तो सीएम कौन है? ये हैं आपके प्रेम सिंह तमंग। तो ये संबंधित आपको जानकारी याद रखनी है। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि प्रतिस्पर्धा संशोधन विधेयक 2022 में सीसीआई द्वारा लेन देन पर आदेश पारित करने की समय सीमा को 210 दिनों से कम करके कितने करने का प्रस्ताव है। ये आपने 2022 के अंदर एक बहुत अच्छी तरीके से सवालों को आते हुए देखा कि अलग-अलग प्रकार के जो अमेंडमेंट बिल हैं उनको कहाँ पर पेश करा जा रहा है, उसमें किस चीज़ को कम करके बढ़ाया गया या फिर बढ़ाकर कम किया गया, इस तरीके की चीज़ें पूछी गई। कंपटीशन बिल 2022 ये प्रपोज करता है कि जो टाइमलाइन है सीसीआई को किसी भी ऑर्डर को पास करने के लिए ट्रांजैक्शन के ऊपर जो कि आधारित है, वो पहले जो 210 हुआ करती थी, अब आपको ये सारी की सारी जो you know transactions के ऑर्डर को पास करने की वो होंगी, दिनों की गाइडलाइंस होंगी, यानी कि दिनों का आपको न्यूनतम समय होगा वो 150 दिन के अंदर करना होगा, ठीक है। तो एक कंपटीशन एक्ट था, ये याद रखिएगा, ये भी आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। कंपटीशन एक्ट 2002 को ये अमेंड करता है, जिसके अंदर ये 210 दिन को अंदर आपको एप्लीकेशन का अप्रूवल का फाइलेशन करना होगा और उसको आपका फाइनली इतने दिनों के अंदर अपने ट्रांजैक्शन से संबंधित ऑर्डर को पारित करना होगा, ठीक है। तो ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, वर्तमान में ग्रैंड ट्रंक रोड भारत में कहाँ तक फैली हुई है? एट प्रेजेंट जो ग्रैंड ट्रंक रोड है वो एक्सटेंड करती है भारत में कहाँ से कहाँ तक? तो देखो यार, ये अमृतसर से कोलकाता तक आपको एक्सटेंड होती हुई नजर आती है। सबको पता है ना ग्रैंड ट्रंक रोड के बारे में। ग्रैंड ट्रंक रोड की जब बातें होती हैं तो हमारा जो ये साउदर्न एशिया है यानी कि दक्षिण एशिया का ओल्डेस्ट और लॉन्गेस्ट मेजर रोड्स के रूप में आपको नजर आती हैं। कई सारे नाम इसको दिए जाते थे, जैसे कि आपका एक नाम दिया गया इसको सड़क ए आज़म, ठीक है, द ग्रैंड रोड। तो ब्रिटिश रूल या फिर कॉलोनियल रूल के दौरान इसको आपका रिनेम करके ग्रैंड ट्रंक रोड कर दिया गया था। ये एक मेन चीज़ है, सभी को पता है किसने बनवाई थी आपकी ग्रैंड ट्रंक रोड, शेर शाह सूरी के द्वारा इसका कंस्ट्रक्शन कराया गया था लगभग सिक्सटीन सेंचुरी एडी के अंदर। और ये आपकी स्टार्ट होती थी काबुल अफगानिस्तान से, एंड then वो आपकी भारत के अंदर खैबर पास से होती हुई निकलकर आपको आज के टाइम के भारत के अंदर एंट्री करती हुई नजर आती थी। तो अमृतसर से कोलकाता आपको आज के टाइम पर इसका एक्सटेंशन नज़र आता है, ये याद रखना है। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में मानक क्रिकेट गेंद की औसत परिधि कितनी होती है? आपने जो स्टैंडर्ड क्रिकेट बॉल की सरकमफ्रेंस का जो औसतन वैल्यू है वो कितना होता है? परिधि का मतलब समझते हैं ना, ठीक है, परिधि यानी कि सरकमफ्रेंस को लेकर ये आपसे पूछ रहे हैं, तो इसका आप आंसर कुल मिलाकर सीधा सीधा याद रख लीजिएगा, आठ दशमलव आठ एक से नौ इंच तक परिधि यानी कि सरकमफ्रेंस एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट बॉल की मानी जाती है। ठीक है, अब अगर मैं क्रिकेट की बात कर ही रहा हूँ तो क्रिकेट को लेकर आपसे अगर पूछा जाएगा कि first official cricket test match आपका कब किया गया, किस किस के बीच में करा गया, तो 1877 के अंदर ही आपका कराया गया। और किस किस के बीच में? ऑस्ट्रेलिया एंड इंग्लैंड के बीच में। कहाँ कराया गया? मेलबर्न के अंदर। मेलबर्न कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया के अंदर है। ठीक है, तो ये एक चीज़ आप यहाँ पर याद रख सकते हैं। और अगर मैं आपसे पूछूं कि हमारा जो बीसीसीआई है यानी कि board of control cricket in India, यानी कि board of control for cricket in India, इसकी फॉर्मेशन कब करी गई? 1928 के अंदर हमारे बीसीसीआई की फॉर्मेशन करी गई। बस इतना बहुत है, बाकी की हम देखते रहेंगे। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किस त्योहार को विजय उत्सव के नाम से जाना जाता है? Which of the following festivals is known as Vijay Utsav? देखो, कई सारे ऐसे फेस्टिवल्स हैं जिनको अलग अलग नामों से बुलाया जाता है। पहली चीज़ कि आपको ये याद रखना है कि एक बड़ी एम्पायर हुआ करती थी जिसको हम जानते हैं आपका विजय, मैं दोबारा से लिख देता हूँ, विजयनगर एम्पायर। विजयनगर एम्पायर की ग्लोरी को मनाने के लिए, सेलिब्रेट करने के लिए आपका विजय उत्सव मनाया जाता है, जिसको हम हम्पी फेस्टिवल भी कहते हैं। ठीक है, तो कर्नाटक जो राज्य सरकार है ये हम्पी उत्सव मनाती है विजयनगर एम्पायर का जो एक रिक्रिएशन है उसको सामने लेकर आने के लिए। तो बड़ा नाम है, ये आपको ज़रूर याद रखना है। इसके अलावा देखो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है आपको, गंगा सागर मेला। ये क्या है, आप ऐसे मान लीजिएगा मकर संक्रांति के ओकेशन पर भारत के अंदर सेलिब्रेट होने वाले बड़े-बड़े आपके फेस्टिवल्स या फिर ओकेशंस में से एक है। कहाँ पर मनाया जाता है? वेस्ट बंगाल के अंदर मनाया जाता है। पुष्कर फेयर को लेकर बार-बार पूछा जाता रहता है कि ये आपका बिगेस्ट कैटल फेयर होता है इंडिया का, इसमें कि कैमल्स यानी कि ऊँटों के यहाँ पर आपको खरीदारी और ये सब चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। कहाँ पर होता है? अजमेर के अंदर, अजमेर राजस्थान के अंदर ये आपका आयोजन होता है।
इसके अलावा कोणार्क डांस फेस्टिवल नाम से मैं नाम में लिखा हुआ है आपका, ठीक है। कोणार्क की अगर कभी भी बात होती है तो कोणार्क उड़ीसा से आपका ये संबंधित है। मंथ दिसंबर के अंदर आपका ये मनाया जाता है, सन टेम्पल कोणार्क उड़ीसा के अंदर पाँच दिन के इस डांस फेस्टिवल के रूप में, तो ये आपको याद रखना है। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि मध्य अक्षांशीय तटीय क्षेत्र में स्थित वनों का प्रकार किस प्रकार का है। द टाइप ऑफ फॉरेस्ट जो कि मिड लैटिट्यूडनल कोस्टल रीजन्स के अंदर आपको लोकेटेड नजर आते हैं, ये होते हैं आपके टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट, यानी कि समशीतोष्ण सदाबहार वन। इसकी बात कर रहा हूँ मिड लैटिट्यूडनल कोस्टल रीजन्स की, ठीक है। तो ये आपके एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं, वार्म समर्स और कूल विंटर्स के अंदर ये आपको पाए जाते हैं। कौन कौन से रीजन, जैसे कि साउथ ईस्ट यूएसए हो गया, साउथ चाइना हो गया, साउथ ईस्ट ब्राज़ील हो गया, वहाँ पर मेनली आपको इनका देखने का मौका मिलता है। अब देखो कुछ आपको यहाँ पर अलग अलग प्रकार के ऑप्शन दे रखे हैं, जैसे कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट दे रखे हैं, इनको आप ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के नाम से जानते हैं। ये आपको इक्वेटर के नज़दीक वाला जो रीजन होता है ना, वहाँ पर आपको ये नज़र आएंगे, जैसे कि अमेज़न वाला बेसिन है, कॉन्गो वाला बेसिन है, वहाँ पर ही आपको नज़र आएंगे। इसके बाद देखो आपको दिया गया है एक, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, बस ठीक है, इतना बहुत है आपके लिए। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, प्रधानमंत्री मोदी ने फिट इंडिया डायलॉग के पहले सत्र में फिट इंडिया मूवमेंट के एक भाग के रूप में देश के चुनिंदा फिटनेस उत्साही लोगों को कब एकीकृत किया? When did Prime Minister Narendra Modi integrate selected fitness enthusiasts of the country in its first session of Fit India Dialogue as part of Fit India Movement? <coughs> तो फिट इंडिया मूवमेंट के पहले सेशन फिट इंडिया डायलॉग के अंदर मोदी जी ने अपने फिटनेस एंथुसियास्ट को सेलेक्ट करने का जो पूरा का पूरा सेशन था वो कब किया? ये था भाई चौबीस सितंबर दो हज़ार को। आई नहीं, थोड़ा सा कठिन सवाल उस टाइम के लोगों के लिए रखा होगा, लेकिन ऐसे अगर मोदी जी या फिर देश के जो आपके किसी राज्य का कोई सीएम हो या फिर देश का पीएम हो, किसी भी इंपॉर्टेंट इस प्रकार के मोमेंट के अंदर अगर कुछ भी वो कर रहे हैं ना, तो उनकी डेट इंपॉर्टेंट हो जाती है। और वो मैं करा ही रहा हूँ आपको, आपके जो you know <clears throat> वो है करंट अफेयर्स है उसके अंदर। आपने देखा होगा यहाँ पर मोदी जी ने विराट कोहली से बात करी थी, यहाँ पर उन्होंने मिलिंद सोमन से बात करी थी वीडियो कॉन्फ्रेंस के अंदर। तो वो डेट आपसे इन्होंने पूछी है ताकि लोगों को देश के अंदर फिटनेस के संबंध में जागरूक किया जा सके थ्रू ऐसे बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ के। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि इस्लामिक नववर्ष की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए भारत में मुस्लिम समुदाय द्वारा मनाए जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार कौन सा है? आपको बताना है मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस्टिवल जो कि मुस्लिम कम्युनिटी के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है भारत के अंदर इस्लामिक न्यू ईयर की बिगिनिंग को मार्क करने के लिए कौन सा है? इसको कहा जाता है मुहर्रम। ठीक है, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, मुस्लिम कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है इस्लामिक न्यू ईयर की बिगिनिंग को मनाने के लिए। ठीक है भाई, इसके अलावा देखो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बट फिलहाल के लिए आप ये वाला सवाल यहाँ पर याद रखिएगा।
अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में सालाबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए गए, ट्रीटी ऑफ सालाबाई साइन किया गया, इन चार विकल्प में से कब? देखो मैं आपसे बात करूंगा first Anglo Maratha war, first Anglo Maratha war किसके द्वारा जीता गया? मराठास के द्वारा जीता गया। ठीक है, इसमें मराठास विक्टोरियस रहे और इसके खत्म होने के बाद आपकी साइन होती है treaty of Salbai. Treaty of Salbai को साइन कब करा गया? सेवनटीन्थ मई 1782 को। 1782 यानी कि विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर करेक्ट होता, जहाँ पर मराठा एम्पायर को representation and British India company का नेगोशिएशन सेटलमेंट यहाँ पर देखने के लिए मिला। वॉरेन हास्टिंग और महादाजी शिंदिया यहाँ पर इन्वॉल्व थे। ये आपको छोटी छोटी चीज़ें यहाँ पर याद रखनी है। एंग्लो मराठा वॉर की अगर मैं सेकंड वालों की बात करूँ कि सेकंड एंग्लो मराठा वॉर आपको कब देखने के लिए मिलता है, ये चलता है 1803 से 1805 तक। और इसमें आपको कौन सी ट्रीटी नज़र आती है? इसमें कई सारी ट्रीटी थी। इसमें ट्रीटी ऑफ सुरजी अंजन गांव था, ये आपकी 1803 के अंदर साइन करी गई थी। इसी के अंदर सेकंड एंग्लो मराठा वॉर के अंदर ट्रीटी ऑफ एक आपको नज़र आएगी देवगांव, ये आपकी 1803 के अंदर थी। और उसके बाद 1805 के अंदर ट्रीटी ऑफ राजघाट, ये 1805 के अंदर थी। इसके बाद थर्ड एंग्लो मराठा वॉर की बात करूं, यहाँ पर आपको नज़र आएगा टाइम पीरियड 1817 से लेकर 1818 तक का। और इसमें आपको कौन कौन सी ट्रीटी, ट्रीटी ऑफ ग्वालियर, ये आपकी 1817 के अंदर साइन करी गई। और उसके बाद ट्रीटी ऑफ मंदसौर जो कि आपकी 1818 के अंदर साइन करी गई। तो सारी की सारी मैंने लिख दी है। संबंध सालबाई का आपका फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर से था, हमने जान लिया। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, चूना पत्थर, चौक और संगमरमर किसके विभिन्न रूप हैं? देखो अलग अलग आपको फॉर्म्स नज़र आते हैं, जैसे कि आपसे लाइमस्टोन, चौक और मार्बल की बात कर रहा हूँ तो कैल्शियम कार्बोनेट के अलग अलग रूपों के रूप में ये देखने के लिए मिलता है। कैल्शियम कार्बोनेट की बात करूँ, क्या है ये आपका सी ए सी ओ थ्री, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और बाकी का भी याद रखिएगा। कैल्शियम फॉस्फेट की बात करी जाए, इसका केमिकल फॉर्मूला अगर आपसे पूछ ले, ये कैल्शियम फॉस्फेट का रहेगा। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का तो आसानी है, सी ए ओ एच का whole twice. Calcium oxide C A O होता है। ये सभी केमिकल आपको याद रखने चाहिए। कैल्शियम ऑक्साइड का एक कॉमन नेम क्या होता है? कैल्शियम का, कैल्शियम ऑक्साइड का एक क्विक वो होता है क्विक लाइम, ठीक है, पूछ चुका है एसएससी इसको भी, तो ये चीज़ें पूछते रहता है, समझ रहे हो। चलो आगे आइए।
अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि राजा हर्षवर्धन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? Which of the following not correct regarding king Harshvardhan. एक एक करके पढ़ना शुरू करते हैं। <clears throat> Harshvardhan ruled nearly about 1400 years ago, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इनका जन्म fifteen ninety five nine zero A D के अंदर हुआ। रूलिंग की बात करेंगे लगभग 606 से लेकर 647 एडी के टाइम पर इनकी आपको रूलिंग नज़र आती है, तो लगभग 1400 साल पहले इनका रूलिंग था, तो पहला स्टेटमेंट तो ठीक है। अगला है Xuanzang spend a lot of time during the Harsha's court. बहुत सारे चाइनीज ट्रेवलर आते हैं तो उसमें से एक आपको जुआन जेंग भी नजर आएगा, ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है, चाइनीज ट्रेवलर था, कई सारा इसने मतलब लेख लिखे हैं हर्षवर्धन को लेकर। हर्षवर्धन कोर्ट पोइट वॉज हरिसेन, तो क्या हरिसेन कोर्ट पोइट थे? जी नहीं, हरिसेन इसके कोर्ट पोइट नहीं थे। कोर्ट पोइट के रूप में आपको जो बड़ा नाम देखने के लिए मिलेगा हर्षवर्धन के, वो मिलेंगे बाणभट्ट, ठीक है। तो ये वाला आपका गलत हो जाता है और गलत ही हमसे इन्होंने पूछा था। हर्षचरित बायोग्राफी है जो कि हर्षवर्धन के ऊपर लिखी गई है, ये भी बिल्कुल ठीक है, बाणभट्ट नहीं वो आपकी लिखी थी। कौन सी डायनेस्टी से आपका हर्षवर्धन संबंधित है ये भी याद रखिएगा, ये है आपके वर्धना डायनेस्टी से, ठीक है। तो ये सब चीज़ें देखो आपको याद रखनी है। बाकी मैंने आपको कहा कि हर्षवर्धन की जो कैपिटल हुआ करती थी वो कौन सी हुआ करती थी, तो ये याद रखिएगा कन्नौज, ठीक है, उत्तर प्रदेश के अंदर आपका ये आता है कन्नौज, ये कैपिटल रही थी। साउथ इंडिया का एक एम्परर हुआ करता था पुलाकेशिन द्वितीय, चालुक्य डायनेस्टी का, उसको हराया था हर्षवर्धन ने बैटल ऑफ नर्मदा के अंदर। तो ऐसी छोटी छोटी बातें भी आपको याद रखनी है। अगला सवाल पूछ रहे हैं, पहली बार आत्मनिर्भरता के उद्देश्य को पंचवर्षीय योजना में शामिल किया गया था। पहली बार जो ऑब्जेक्टिव है सेल्फ रिलायंस का, वो इनकॉर्पोरेट किया गया कौन सी पंचवर्षीय योजना के अंदर। देखो अलग अलग फाइव ईयर प्लान्स के अलग अलग आपको ऑब्जेक्टिव्स नजर आए। जो आपका थर्ड फाइव ईयर प्लान था, यानी कि तृतीय पंचवर्षीय योजना थी, वहां पर पहला फेज आपको नजर आया जहां पर बात हुई कि भाई हमें अभी इंडिपेंडेंट बनने की ज़रूरत है, यानी कि सेल्फ रिलायंट होने की ज़रूरत है, ठीक है। इसके ऊपर फोकस करने की बात करेगी कि भाई देखो आप एग्रीकल्चर पर ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर जो वीट प्रोडक्शन है उसके ऊपर ध्यान दीजिए, ताकि हमें बाहर से किसी से निर्यात आयात इन सभी चीज़ों पर मतलब हमसे कुछ इम्पोर्ट ना करना पड़े किसी से, ठीक है। तो ये आपको याद रखना था, अच्छा सवाल था। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि एक पारिस्थितिकी तंत्र की उत्पादकता निम्नलिखित में से किससे बनी होती है। प्रोडक्टिविटी की बात कर रहा हूँ किसी भी इकोसिस्टम की, उसके अंदर आपको कॉम्पोजिशन नजर आता है इन चार विकल्प में से किसका। देखो जब मैं एक ऑप्शन की बात करूं, यानी कि सबसे पहले मतलब एक एक टर्म की बात करूं जिसको मैं बोलता हूं प्राइमरी प्रोडक्शन।
प्राइमरी प्रोडक्शन को आप कैसे डिफाइन करते हो? ये देखो, आपका वो अमाउंट ऑफ बायोमास होता है या फिर किसी भी ऑर्गेनिक मैटर का आपका वो अमाउंट जो कि पर यूनिट एरिया प्रोड्यूस कर रहे हो किसी पर्टिकुलर टाइम के अंदर, और वो आपका प्लांट्स के द्वारा हो रहा है फोटोसिंथेसिस की क्रिया के द्वारा, उसको कहा जाता है आपका प्राइमरी प्रोडक्शन। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि किसी भी इकोसिस्टम की प्रोडक्टिविटी का कॉम्पोजिशन आप इनमें से किसको देखोगे, तो आप यहाँ पर कहोगे कि gross primary productivity and net primary productivity का इन्वॉल्वमेंट। ठीक है, तो प्राइमरी प्रोडक्शन की बात करी वो आपको समझ में आ गया। मैंने आपसे जब बात करी इसका ग्रॉस और नेट पार्ट को, इन दोनों के समायोजन से आपको इनके प्रोडक्टिविटी का आइडिया मिल जाता है। तो आपका डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होता। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि पेप्सिन की क्रिया को सुविधाजनक बनाने में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कैसे मदद करता है? How does hydrochloric acid help in facilitating the action of pepsin, यानी कि पेप्सिन की क्रिया को फैसिलिटेट करने के लिए हाइड्रोक्लोरिक कैसे इसमें हेल्प कर रहा है? तो जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है ना, वो एक आपका एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है और वही कहीं ना कहीं यहाँ पर मदद करता है आपके एंजाइम पेप्सिन के एक्शन को लेकर, क्योंकि उसको ज़रूरत होती है कि भैया मुझे कोई एसिडिक मीडियम मिल जाए। तो यही पहला वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर करेक्ट मिल जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा, अच्छा सवाल था। यह है आपका इस शिफ्ट का सेकंड लास्ट सवाल। सेवेंटी, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में जॉर्ज विगट के साथ कार्बनिक संश्लेषण में महत्वपूर्ण अभिक्रमकों में क्रमशः बोरोन और फास्फोरस युक्त यौगिकों के उपयोग के विकास के लिए नोबेल पुरस्कार किसने यहाँ पर साझा किया? 1979 नोबेल पुरस्कार शेयर कर रहे हैं जॉर्ज विटिंग के साथ, जिन्होंने काम किया development of the use of boron phosphorus containing compounds respectively into important reagents in organic synthesis. नाम आप याद रख लीजिएगा, हर्बर्ट सी ब्राउन, इन्होंने साझा किया था इनके साथ। केमिस्ट्री को लेकर ये अवार्ड दिया गया था। तो ऐसे नोबेल पुरस्कार के कोई हिस्टोरिकल इवेंट को लेकर भी आपसे चीज़ें पूछी जाती हैं। ठीक है, तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि नोबेल पुरस्कार अवार्ड को कन्फर कब करा गया, तो 1901 याद रखिएगा। और किसके नाम पर दिया जाता है सभी को पता है, अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर ये आपका कॉन्फर करा जाता है। ये छोटी-छोटी बातें हैं, physics, chemistry, literature, peace, physiology, economics के अंदर ये आपका दिया जाता है। अगला सवाल और अंतिम सवाल आपसे पूछा जा रहा है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता प्रतिशत कितनी है, मेल लिटरेसी कितनी है? तो देखो ओवरऑल कितना है हमारे <clears throat> भारत का लिटरेसी रेट चौहत्तर दशमलव जीरो चार, और अगर मेल लिटरेसी रेट की बात पूछी जाएगी तो उसमें बयासी दशमलव एक चार प्रतिशत आपको नज़र आता है। ये 2011 की सेंसस के अनुसार है। इसमें फीमेल्स का अगर कल को आपसे पूछ लिया जाए तो फीमेल्स का आपको याद रखना है sixty five point four six प्रतिशत। इसी को बढ़ाने के लिए आप देखते हैं कि सरकारों के द्वारा अलग-अलग प्रोजेक्ट लाए जाते हैं। तो ये छोटी सी बात आपको यहाँ पर याद रखनी है। इसके अलावा सेंसस की बात हो रही है तो फर्स्ट सेंसस आपका कब हुआ था?
अठारह सौ बहत्तर के अंदर हुआ था, ठीक है। हर दस साल के बाद मनाया जाता है, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर सकते हैं शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल वाला बटन दबा लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम, टेलीग्राम या फिर कंप्लीट Playlist के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगले वीडियो में मिलता हूँ आपसे, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.